विकास और टैनिंग इंडस्ट्री के विस्तार के नाम पर पनामा अपना आधे से भी अधिक मैनग्रोव इलाका खो चुका है। अब पनामा में इन मैनग्रोव वाले दलदली इलाकों को बचाने उतरे हैं स्कूली बच्चे, जो खुद को मैनग्रोव के युवा रक्षक कहते हैं।
पनामा के दक्षिणी तट पर चिरीकी प्रांत के हरे भरे मैनग्रोव जंगल। ये स्थानीय गांवों को तूफानी ज्वार से बचाते हैं और पानी के नीचे उनकी घनी जड़ों में कई प्रजातियों के जीवों को बसेरा मिलता है। लेकिन रोबेर्तो मारियानो जैसे कई मछुआरों के लिए ये रोजी रोटी कमाने का जरिया भी है। प्राकृतिक जल स्रोतों से मछलियां पकड़ रोबेर्तो अपने परिवार में बारह लोगों का पेट भरते हैं। लेकिन हाल के दशकों में पनामा में तेजी से जंगलों की कटाई हुई है। आधे से अधिक मैनग्रोव जंगल साफ कर दिया गया है।
Cuando empezó el proyecto de la carretera, ¿verdad?
जब यहाँ से कुछ ही दूरी पर इंटर अमेरिकन हाईवे बनाया गया तो बहुत सारा तेल नदी में रिस गया।
Parece que regaron combustible en el río y el río bajó y se barrió toda la concha que hay un banquito ahorita, ahorita pasamos.
उस रिसाव से हमारे यहाँ की सारी सीपियाँ बर्बाद हो गई।
Y eso afecta, afecta muchas cosas, animalitos, cangrejos, camaroncitos.
इससे छोटे छोटे जीवों, केकड़ों और झींगों पर बहुत ही बुरा असर हुआ।
Por aquí, ves, esto, había concha por aquí antes.
मेरे बचपन में यहाँ सीपियाँ और शंख भरे होते थे।
Cuando yo vine acordando desde niño, esto estaba lleno de concha, ya no hay concha.
अब सब खत्म हो चुका है।
लेकिन यहाँ लोगों ने पुरानी गलतियों से बेहतर भविष्य के लिए सबक सीखा है। अब तो रोबेर्तो की 10 साल की बेटी भी देश के मैनग्रोव को बचाने के राष्ट्रीय प्रयास का हिस्सा बन चुकी है।
हमें इन्हें काटना नहीं चाहिए और हमें इन्हें गंदा भी नहीं करना चाहिए।
सिल्विया पनामा के दलदलों को बचाने वाले एक अंतर्राष्ट्रीय प्रोजेक्ट का हिस्सा है। उसके स्कूल के कई और बच्चों ने मिलकर युवा मैनग्रोव रक्षकों का समूह बनाया है। हर दिन दो बार वो सिल्विया के बाग के नीचे स्थित लगून से पानी लेकर आते हैं। ये पानी उनके परिवार के लिए नहीं है, उनके खुद के लिए भी नहीं, ये तो उनके स्कूल में मैनग्रोव के छोटे-छोटे पौधे लगाने के लिए है। अपने खाली समय में वो स्कूल की नर्सरी संवारते हैं। ऐसे ही दलदल में पनामा के पर्यावरण मंत्रालय के टेक्नीशियन इस प्रोजेक्ट के एक दूसरे अहम पहलू पर काम कर रहे हैं। वे माप रहे हैं कि दलदल ग्रीन हाउस गैसों को कितना सोखते हैं। स्टडी में पाया गया है कि आम पेड़ों के मुकाबले मैनग्रोव पाँच गुना ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड गैस सोख पाते हैं।
हम पता लगाना चाहते हैं कि यहाँ कितना कार्बन जमा है, कितना कार्बन और बढ़ा सकते हैं, जिससे इसकी कार्बन सोखने की कुल क्षमता का पता लगे। हम ऐसा कर रहे हैं ताकि ये जान सकें कि पनामा इस बारे में अपनी कितनी प्रतिबद्धता पूरी कर सकता है।
संयुक्त राष्ट्र के साथ मिलकर पनामा की सरकार ने एक नियामक ढांचा तैयार किया है। इसका मकसद जलवायु परिवर्तन से लड़ने में पनामा की ओर से की गई अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबद्धता को पूरा करना है। लेकिन पनामा के इस हिस्से में लोग मवेशी पालते हैं। उनके लिए चरागाह की भारी मांग है। इसी कारण कई जगह जंगल काटे जा चुके हैं। चमड़े को रंगने के लिए भी मैनग्रोव की छाल का इस्तेमाल होता है।
A pesar de que nosotros somos cacareros, nosotros reforestamos casi, casi todos los años, por lo menos en el 2014 reforestamos 30 mil plantones que el señor Andrés nos acompañó, la gente de la ARAP.
चमड़ा उद्योग में हमें मैनग्रोव की छाल की ज़रूरत होती है। हम भी जंगल काटते हैं, लेकिन उन्हें लगाने में मदद भी देते हैं। 2014 में हमने लाखास लगून में मैनग्रोव के 30,000 पौधे लगाए।
El año, en el 2015 reforestamos 9 mil plantones de mango y este año aportamos con 5 mil plantones ahí en la laguna Las Lajas también.
2015 में करीब 9,000 और पिछले साल 5,000 लगाए थे।
चमड़ा कारोबार में लगे कुछ लोगों को मधुमक्खी पालना भी सिखाया जा रहा है ताकि उनकी अतिरिक्त आमदनी हो सके, लेकिन प्रोजेक्ट का ये हिस्सा अभी शुरुआती दौर में है। चमड़ा रंगने से होने वाली आमदनी की भरपाई में उन्हें संदेह भी है।
La gente depende mucho de eso, de los cueros y eso.
लोग मैनग्रोव की छाल के साथ अपने काम पर बहुत ज़्यादा निर्भर हैं और उस काम से निकलने वाले चमड़े के उत्पादों पर भी।
La gente depende mucho del trabajo de, de, de los cueros. Casi aquí, aquí por lo menos en la provincia, dependen más de mil familias de eso.
केवल इसी इलाके में ऐसे करीब एक हज़ार परिवार रहते हैं जो इस पेशे पर निर्भर हैं।
Y, y para allá, para lo que es Pachitré, Los Santos, Panamá, hay mucha gente que consume el cuero.
इलाके में लेदर उद्योग काफी मजबूती से स्थापित हो चुका है। मैनग्रोव की छाल मवेशी के चमड़े की टैनिंग में काम आती है। पहले वो छाल को पीसकर पाउडर बनाते हैं, फिर उसे पानी में घोलकर उसमें चमड़े को भिगोते हैं। इसी से चमड़े को उसका खास लाल रंग मिलता है। ऐसे छोटे से सेंटर में भी हर हफ्ते कारोबारी करीब 1500 डॉलर तक का मुनाफा कमा लेते हैं।